सातवें चरण के मतदान की प्रक्रिया शुरू हो गई है और आज हम बात करेंगे सातवें चरण के आठों लोकसभा क्षेत्र में कौन मजबूत स्थिति में है और किसका पलड़ा भारी दिखाई दे रहा है। देखिए, आपको बता दें, आज एक तारीख है और अंतिम चरण का मतदान हो रहा है। कौन लोकसभा क्षेत्र में चुनाव हो रहा है और किसका पलड़ा भारी है? देखिए, Jahanabad में चुनाव हो रहा है, Paltiputra लोकसभा क्षेत्र में, पटना साहिब में, Ara में, Buxar, Sasaram, Karakat और Nalanda लोकसभा क्षेत्र। अब इन आठों लोकसभा क्षेत्र में किसका पलड़ा भारी है, कौन मजबूत स्थिति में है, यह भी हम आपको बताने जा रहे हैं। तो शुरुआत करते हैं Jahanabad लोकसभा क्षेत्र। देखिए, जहां से जेडीयू के चंदेश्वर प्रसाद चंद्रवंशी चुनावी मैदान में हैं, तो वहीं उनके सामने आरजेडी से सुरेंद्र यादव हैं। लेकिन बीच में दोनों की मुश्किल अगर कोई बढ़ाया है तो उनका नाम है डॉक्टर अरुण कुमार, जो कि बहुजन समाजवादी पार्टी से चुनावी मैदान में उतरे और कहीं ना कहीं मुश्किलें दोनों पार्टी के नेता की बढ़ा दिए डॉक्टर अरुण कुमार। लेकिन अभी वर्तमान में बात की जाए कि किसका स्थिति मजबूत है, किसका पलड़ा भारी है, तो देखिए आरजेडी के सुरेंद्र यादव वहां से मजबूत स्थिति में वर्तमान समय तक है। और उसके बाद हम बात करें अगर Paltiputra लोकसभा क्षेत्र की, तो देखिए आरजेडी से मीसा भारती वहां से चुनाव लड़ रही है, यानी कि लालू प्रसाद यादव की बड़ी बेटी है और इससे पूर्व में मात्र चालीस हजार वोट से मीसा भारती पिछली बार साल 2019 में चुनाव हारी थी और सामने उनकी लड़ाई वहां के सिटिंग एमपी बीजेपी से उम्मीदवार हैं राम कृपाल यादव। राम कृपाल यादव और लालू प्रसाद यादव की लालू प्रसाद यादव का एक समय में घनिष्ठ मित्र थे और आज आम आमने सामने की लड़ाई वहां पर है। लेकिन बात किया जाए, आज देखिए चुनाव वहां पर वोटिंग हो रहे हैं, चार जून को नतीजे आएंगे, लेकिन वर्तमान में बात किया जाए तो मीसा भारती का स्थिति वहां पर ज़्यादा मजबूत दिखाई दे रहा है राम कृपाल यादव के तुलना में। पिछली बार मात्र चालीस हजार वोट से चुनाव हारी थी। देखिए पटना साहिब की बात की जाए तो वहां से कांग्रेस और बीजेपी आमने सामने चुनावी मैदान में है। कांग्रेस से अंशुल अभिजीत चुनावी मैदान में है, तो वहीं बीजेपी से रविशंकर प्रसाद चुनावी मैदान में है। और कौन मजबूत स्थिति में है, तो देखिए रविशंकर प्रसाद का नाम सामने आ रहा है, जो मजबूत स्थिति में है, पलड़ा उनका भारी है पटना साहिब लोकसभा क्षेत्र से। अब देखिए Ara लोकसभा क्षेत्र की बात की जाए तो वहां से बीजेपी के उम्मीदवार और केंद्र में मंत्री आर के सिंह चुनावी मैदान में हैं और माले से यानी कि महागठबंधन के तरफ से, इंडी अलायंस के तरफ से माले के खाते में यह सीट गया और सुदामा प्रसाद वहां से आर के सिंह के सामने चुनावी मैदान में है। और मजबूत स्थिति में कौन है, तो देखिए आर के सिंह अपने काम के नाम पर, विकास के नाम पर, शिक्षा के नाम पर वोट मांग रहे हैं और वहां से स्थिति मजबूत आर के सिंह की है। Buxar का मुकाबला, Buxar लोकसभा क्षेत्र जहां काफी दिलचस्प मुकाबला है, त्रिकोणीय मुकाबला वहां से है, क्योंकि आरजेडी से सुधाकर सिंह चुनावी मैदान में है, जगदानंद सिंह के बेटे हैं, और वहीं बीजेपी से मिथिलेश तिवारी चुनावी मैदान में है। लेकिन यहां का मुकाबला तब दिलचस्प हो गया जब आईपीएस अधिकारी आनंद मिश्रा वहां से चुनावी मैदान में आए। युवा आनंद मिश्रा के साथ मजबूती से दिखाई दे रहे हैं, तो कहीं ना कहीं वहां पर जो त्रिकोणीय मुकाबला है, लेकिन अगर बात की जाए तो यहां से मिथिलेश तिवारी का पलड़ा भारी दिखाई दे रहा है। अब बात किया जाए Sasaram लोकसभा क्षेत्र, बीजेपी से शिवेश कुमार चुनावी मैदान में है, कांग्रेस से मनोज कुमार चुनावी मैदान में है। और बात किया जाए तो यहां से बीजेपी के उम्मीदवार भारी दिखाई दे रहे हैं, पलड़ा उनका भारी है।
पूर्वी चंपारण लोकसभा सीट, जहां से राधा मोहन सिंह जो कि बीजेपी के कद्दावर नेता हैं, वह इस बार यानी कि छह बार से सांसद रह चुके हैं और दसवीं बार बीजेपी ने उनको चुनावी मैदान में उतारा।
अब देखिए Karakat लोकसभा क्षेत्र की बात की जाए, जो काफी चर्चा का विषय रहा, सातवें चरण में सबसे ज्यादा चर्चा किसी लोकसभा क्षेत्र की हुई तो वह Karakat लोकसभा क्षेत्र, जहां से एनडीए के आरएलएम से उम्मीदवार है उपेंद्र कुशवाहा, तो वहीं लेफ्ट से राजा राम कुशवाहा।
तो दूसरी तरफ महागठबंधन से यह सीट वीआईपी के खाते में गई, यानी कि मुकेश सहनी के खाते में। और यहां से मुकेश सहनी ने राजेश कुशवाहा को चुनावी मैदान में उतारा।
लेकिन यह चुनावी मुकाबला तब दिलचस्प बना जब भोजपुरी के पावर स्टार, ट्रेंडिंग स्टार कहे जाने वाले पवन सिंह निर्दलीय चुनावी मैदान में उतर गए और पवन सिंह यहां का मुकाबला काफी दिलचस्प कर दिए।
और मुकाबला इतना करीब चल रहा था कि कहना मुश्किल था कि मोतिहारी से किसका पलड़ा भारी है, लेकिन वोटिंग के दिन सब कुछ साफ हो गया और वहां से भी यानी कि पूर्वी चंपारण से राधा मोहन सिंह जो कि बीजेपी के उम्मीदवार हैं, सिटिंग एमपी थे, उनका पलड़ा ज्यादा भारी दिखाई दिया।
और आपको देखिए मालूम है कि बिहार की जो वोटिंग है उसका समीकरण जातीय जरूर बैठता है, तो दो कुशवाहा के बीच में एक राजपूत वहां से चुनाव मैदान में है जिसका नाम पवन सिंह है।
तो कहीं ना कहीं चारों लोकसभा सीट की अगर हम बात करें, मोतिहारी, बेतिया, शिवहर और मुजफ्फरपुर, तो देखिए मोतिहारी में बीजेपी का पलड़ा भारी है और बेतिया में भी बीजेपी का पलड़ा मजबूत स्थिति में, तो दूसरी तरफ शिवहर में भी बीजेपी और मुजफ्फरपुर में भी बीजेपी का पलड़ा भारी दिखाई दिया।
और पवन सिंह वहां से जिस तरीके से उनका हुजूम उखड़ा, उनके जनसैलाब उनके जनसभा में उमड़ रहे थे, रोड शो की बात की जाए, भीड़ पवन सिंह के जनसभा में काफी दिखाई दिया। लेकिन Karakat लोकसभा क्षेत्र में अनुमान लगाना फिलहाल मुश्किल है कि वहां से कौन आगे बढ़ रहा है, किसका पलड़ा भारी है, इस पर नहीं कहा जा सकता है।
हालांकि एग्जिट पोल से पहले हम आपको यह खबर बता रहे हैं, हालांकि नतीजे 4 जून को आएंगे तो सब कुछ साफ हो जाएगा। यह एग्जिट पोल नहीं है बल्कि एक अनुमान स्थिति जो कहां से किसका पलड़ा भारी है और कौन मजबूत स्थिति में दिखाई दिया, उसको लेकर सबसे पहले हम आपको Bihar Ek Soch पर दे रहे हैं।
लेकिन कहा जा रहा है कि जिस तरीके से दो कुशवाहा के बीच की लड़ाई है, तो क्या पवन सिंह वहां से उनका पलड़ा भारी दिखाई दे रहा है। फिलहाल आज एक तारीख है और अंतिम चरण का मतदान हो रहा है।
लगातार अपडेट देना, Bihar Ek Soch पर बने रहे। बहुत बहुत धन्यवाद।
4 जून को नतीजे आएंगे, सब कुछ साफ हो जाएगा। लेकिन आज शाम साढ़े पाँच में सबसे पहले सबसे सटीक एग्जिट पोल Bihar Ek Soch पर लेकर हम आएंगे। फिलहाल यह अनुमानित था, यह एग्जिट पोल नहीं है। वोटिंग से पहले एक अनुमानित जो समीकरण निकल कर आ रहा है उस पर हम खबर आपको बताए हैं। फिलहाल आप Bihar Ek Soch पर बने रहें। बहुत बहुत धन्यवाद।